Good evening students, I hope you all are doing very well. So before starting our today's session, I would like to request you please share the session with your friends. ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा इस सेशन को आप शेयर करिए अपने फ्रेंड्स के साथ, so that they can also, uh, reach up to our videos. ठीक है, तो देखो आज हम क्या डिस्कस करेंगे। आज की वीडियो में हम बेसिकली डिस्कस करने वाले हैं bonding between the metals and non metal. जैसे कि अपने पुराने लेक्चर्स में हम जो कवर करते आ रहे थे, क्या कवर कर रहे थे, हमने पढ़ा Metals के बारे में, हमने पढ़ा Non-Metals के बारे में, ठीक है, हमने उनकी प्रॉपर्टीज को जाना, उनकी केमिकल प्रॉपर्टीज, उनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज, सब हमने बिल्कुल डिटेल में देखी थी। अब हम देखेंगे bonding, यानी कि whenever a metal is reacting with a non metal, यानी कि जब एक मेटल एक नॉन मेटल के पास आता है तो उनके बीच में bonding किस टाइप की होती है, कैसे होती है, ठीक है, ये सब कुछ अभी हम देखने वाले हैं अपने आज के लेक्चर में। गॉट it? ठीक है, so let's start our today session. तो देखो फर्स्ट, सबसे पहले हमको ये समझने की जरूरत है कि हमारी जो bonding होती है, जो आयोनिक बॉन्ड होता है, वो बनता कैसे है और क्या उसका मतलब होता है। ठीक है, नॉर्मली मैंने आपसे हमेशा बताया है कि एक मेटल और नॉन मेटल, क्योंकि अभी हम मेटल और नॉन मेटल पढ़ रहे हैं, तो मेटल और Non-Metals जब आपस में रिएक्ट करते हैं तब जाके आपका एक आयोनिक बॉन्ड बनता है। ठीक है, बात को समझना, जब एक मेटल और एक नॉन मेटल आपस में जब रिएक्ट करेंगे bonding के लिए तो क्या बनता है, एक आयोनिक बॉन्ड बनता है। अब आयोनिक बॉन्ड क्या होता है ये अभी हम समझते हैं क्या होता है। ठीक है, इसका मतलब क्या होता है, कब मैं किसी बॉन्ड को आयोनिक बॉन्ड कहूंगा। ठीक है, आपने अपनी नाइन्थ क्लास में पढ़ा होगा ionic bond, covalent bond, number of types of bonds आपने पढ़ेंगे, मेटेलिक बॉन्ड। तो ये जो बॉन्ड्स होते हैं इनका मतलब क्या होता है और ये आयोनिक बॉन्ड बनेगा, हम किस बॉन्ड को आयोनिक बॉन्ड बोलेंगे, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। ठीक है, इस बात को हम समझते हैं पहले तो। ओके, तो सबसे पहले मैं आपको कुछ चीज बताता हूं कि जो चीज आपकी bonding के लिए सबसे ज्यादा रिस्पॉन्सिबल है, किसी भी चीज का बॉन्ड कैसा होगा, ठीक है, कोई भी आपका एलिमेंट है उसका बॉन्ड कैसा होगा, that totally depends on the electronic configuration. सबसे इंपॉर्टेंट बात है बच्चों, आपका जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है, याद रखना, जो आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है किसी भी एलिमेंट का, उसके ऊपर डिपेंड करता है आपका किस टाइप का बॉन्ड बनेगा। बेसिकली ये सबसे मेन बात होती है। ठीक है, तो जो आपका बेसिकली हमने हमको अगर आपको याद है जब मैं आपको केमिकल प्रॉपर्टीज पढ़ा रहा था तो केमिकल प्रॉपर्टीज में मैंने आपसे एक बात बोली थी कि केमिकल प्रॉपर्टीज बेसिकली किसके ऊपर डिपेंड करती हैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के ऊपर। ठीक है, और उससे ही केमिकल और केमिकल प्रॉपर्टीज में ही bonding वगैरह सब कुछ आता है। ठीक है, जितना भी बॉन्डिंग्स होती है, रिएक्शंस होती है, सब किसके अंदर आता है, केमिकल प्रॉपर्टीज के अंदर आ जाता है किसी भी मेटल और नॉन मेटल की। अब देखो आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा, तो मैंने आपको ये जो यहाँ पे एक हमने टेबल बना रखी है, टेबल हमने पहले भी देखी थी, अभी हम दोबारा से इसको देखने वाले हैं। तो यहाँ पे हम क्या बेसिकली नोटिस करेंगे, हम यहाँ पे नोटिस करेंगे कि बॉन्डिंग के लिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कैसा कैसा चाहिए मेटल और नॉन मेटल का, ठीक है। हमने ये पहले भी देखा था जिसमें हमारे पास तीन टाइप के एलिमेंट्स थे हमारे पीरियोडिक टेबल में, one is noble gases, one is metals and another is our non metals. ये तीन टाइप के हमने देखे थे, नहीं देखे थे, जिसमें नोबल गैसेस तो भैया ऐसे होते हैं जो स्टेबल होते हैं। ये जो आपके नोबल गैसेस हैं हीलियम, नियॉन, आर्गन, ये आपके बेसिकली रहते हैं stable. Now why these are stable, हम सभी ने ऑक्टेट रूल पढ़ा है। Octet rule we all know about the octet rule. Now octet rule क्या कहता है? ऑक्टेट रूल जो होता है भैया वो आपका कहता है कि कोई भी ऐसा एटम है आपके पास पीरियोडिक टेबल में तो वो तभी आपका स्टेबल होगा जब उसके आउटर मोस्ट में या तो आठ इलेक्ट्रॉन होंगे या फिर दो इलेक्ट्रॉन होंगे। तो दो इलेक्ट्रॉन का केस सिर्फ हमारा हीलियम के लिए ट्रू होता है, बाकी सबके लिए हमारा आठ इलेक्ट्रॉन, यानी कि आउटर मोस्ट सेल में आपके एट इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होने चाहिए। Then only we can say that that element that that atom is is in stable state. वो एटम की स्टेबल स्टेट तभी होगी जब उसके आउटर मोस्ट में आठ इलेक्ट्रॉन होंगे, यानी कि जो उसका आउटर मोस्ट सेल है, जो उसका वैलेंस सेल, मैंने आपको स्पेसिफिक नाम बताया था, उसका वैलेंस सेल जो होता है उसमें आउटर मोस्ट में आठ इलेक्ट्रॉन होने चाहिए, ठीक है। अगर आठ से कम है तो वो अनस्टेबल हो जाएगा। Got it. अब जो नोबल गैसेस होते हैं, अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखो, देखो इनके आउटर मोस्ट में कितना है, एट है, एट है। तो क्या इनको बॉन्डिंग करने की जरूरत है? नहीं, नोबल गैसेस को बॉन्डिंग की जरूरत है ही नहीं, क्योंकि बॉन्ड क्यों बनाया जाता है? बॉन्ड आपका इसलिए बनाया जाता है क्योंकि हम स्टेबिलिटी को अचीव करना चाहते हैं, ठीक है। जितनी भी हमारी बॉन्डिंग्स होती हैं ये सारी की सारी इसीलिए होती है because we want to achieve the stability. जो ये हमारे जो एलिमेंट्स हैं इनको स्टेबिलिटी अचीव करनी है, बिकॉज ऑफ दिस ये बॉन्डिंग होती है हमारी, ठीक है। बॉन्डिंग में होता क्या होगा? बॉन्डिंग में भैया बेसिकली बॉन्डिंग के थ्रू क्या करना चाह रहे हैं? बॉन्डिंग के थ्रू जो आपके एटम्स हैं वो अपनी स्टेबिलिटी को अचीव करना चाह रहे हैं, यानी कि वो अपने आउटर मोस्ट में आठ इलेक्ट्रॉन लाना चाह रहे हैं। अब वो आठ इलेक्ट्रॉन कैसे भी आ सकते हैं, ठीक है, वो आठ इलेक्ट्रॉन कैसे भी आ सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, क्योंकि देखो अगर मैं आपको Metals दिखाऊं, यहाँ पे अगर आप ध्यान से एक बार Metals को देखिए तो Metals का जैसे सोडियम की बात करें तो सोडियम के आउटर मोस्ट में कितने इलेक्ट्रॉन है? वन। मैग्नीशियम के कितने हैं? टू। एल्यूमिनियम के कितने हैं? थ्री। देन पोटेशियम के one, then again one, two, two. That means कहां से कहां तक वेरी कर रहे हैं? वन से लेके थ्री तक वेरी कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं। इसका मतलब ये जो Metals हैं आपके, ये कोई भी इसमें से स्टेबल नहीं है। वाई? बिकॉज इसमें से कोई भी ऐसा मेटल नहीं है जिसके आउटर मोस्ट में अगर आपको आठ इलेक्ट्रॉन दिख रहे होंगे, किसी में एक है, किसी में दो है, किसी में तीन है, यानी कि वन से लेके थ्री में ही वेरी कर रहे हैं। और अगर वन से लेके थ्री में वेरी कर रहे हैं, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि भैया उनको स्टेबिलिटी अचीव करनी है नहीं है। स्टेबिलिटी अचीव करने का मतलब क्या है कि उनको आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए अपना आउटर मोस्ट में। अब वो आठ इलेक्ट्रॉन लाने के बहुत तरीके, देखो ये आठ इलेक्ट्रॉन लाने के काफी ज्यादा तरीके, ऐसा जरूरी नहीं है आपके पास सिर्फ एक तरीका है, पर हम देखेंगे कि कौन सा तरीका वो फॉलो करेगा, वो डिपेंड करेगा, अभी हम उसके आगे के कंसिक्वेंसेस बताएंगे आपको। तो जो Metals होते हैं, देखो Metals यहाँ पे अपने आउटर मोस्ट में आठ इलेक्ट्रॉन कैसे कर सकते हैं? Either they can share the electron.
है ना, वहां पे इलेक्ट्रॉन शेयरिंग हो सकती है, यानी कि भैया एक तू दे एक मैं दूंगा, ऐसे करके भी वो अपने आउटर मोस्ट में आठ कर सकते हैं, sharing of electron. Another is basically the transfer of electron, another is transfer of electron, यानी कि ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन यानी कि इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर करना। दैट मींस जो आपके जो बेसिकली यहाँ पे Metals हैं वो अपने आउटर मोस्ट में आठ इलेक्ट्रॉन दो तरीके से अचीव कर सकते हैं, या तो वो शेयरिंग कर दे इलेक्ट्रॉन की, यानी कि दो तू दे दो मैं दूंगा ऐसे करके, या तो ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन कर दे। ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन में क्या होता है भैया, उसमें सिर्फ एक ही बंदा सिर्फ अपना इलेक्ट्रॉन को ट्रांसफर करेगा, दूसरा वाला सिर्फ लेगा, पहला वाला सिर्फ ट्रांसफर करेगा। तो दो तरीके हमारे पास। अब ट्रांसफर दो तरीके का होता है, या तो लेना या फिर पूरा का पूरा देना। ट्रांसफर मतलब क्या होता है, या तो तुम पूरा का पूरा ले लो या फिर पूरा का पूरा इलेक्ट्रॉन दे दो। शेयरिंग मतलब क्या होता है कि एक मैंने दिया तो एक वो भी देगा मुझे electron, that is known as the sharing. अब यहां पे जो आपका जो इजी टास्क है, यहां पे जो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन है, ये आपका इजी टास्क नहीं है, इस बात को ध्यान से समझना। वाई? बिकॉज देखो अगर इनके आउटर मोस्ट में अगर आप देखो तो एक से लेके तीन तक के वेरी कर रहे हैं। अगर ये शेयरिंग के लिए जाते हैं, फॉर एग्जांपल अगर आप तीन वाले को भी ले जाते हो जिसका आउटर मोस्ट में तीन, तो इसको भी कितने और चाहिए, इसको बेसिकली फाइव इलेक्ट्रॉन और चाहिए अपने बॉन्डिंग आठ इलेक्ट्रॉन को पूरा करने के लिए। अब दैट मींस इसको पांच इलेक्ट्रॉन किसी के साथ शेयर करने पड़ेंगे, तभी इसको पांच सामने वाला भी शेयर करेगा। बट इसके पास तो पांच है ही नहीं, इसके पास तो प्रेजेंट ही तीन इलेक्ट्रॉन है, तो पांच शेयर कैसे कर देगा ये? क्योंकि आप हमेशा याद रखना जो आपकी जो रिएक्शन होती है, the reaction basically depends on किसी भी, किसी भी आपकी बॉन्डिंग जो होती है या फिर वहां, वहां पर रिएक्शन ही तो होती है। कभी भी बॉन्ड बनता है तो मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि वहां पे रिएक्शन हो, और रिएक्शन होने का मतलब क्या है, सिर्फ आपके आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉन वहां पे इन्वॉल्व होते हैं, जिसको हम वैलेंस इलेक्ट्रॉन कहते हैं। वैलेंस इलेक्ट्रॉन ही आपके सिर्फ इन्वॉल्व होते हैं किसमें, बॉन्डिंग में या फिर किसी भी रिएक्शन में। तो यहाँ पे शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन तो होना पॉसिबल नहीं है, तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हो सकता है आपका ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ठीक है। यहाँ पे क्या हो सकता है, यहाँ पे हो सकता है transfer of electron. That means अब ट्रांसफर मतलब गेन भी होता है और लॉस भी होता है। अब यहां पे अगर मैं आपको सोडियम की बात करूं, देखो सोडियम के आउटर मोस्ट में कितना इलेक्ट्रॉन है, उसके आउटर मोस्ट में एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। अब उसको अपना ऑक्टेट पूरा करना है तो उसको क्या करना पड़ेगा, आइदर क्या करे, आइदर वो सेवन इलेक्ट्रॉन गेन करे। और भैया सेवन इलेक्ट्रॉन को गेन कराना is not such a easy task. Seven electron को गेन कराने के लिए आपको बहुत ज्यादा एनर्जी देनी पड़ेगी and this is not basically the easy task. तो क्या करेगा वो, गेन नहीं कर सकता इलेक्ट्रॉन, तो क्या करेगा बेसिकली यहां पे क्या होगा, यहां पे होगा आपका लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। क्या होगा, लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन। क्योंकि देखो एक इलेक्ट्रॉन को निकालना इजी है, हम वहां पे सिंपल सा कुछ एनर्जी देंगे और उस इलेक्ट्रॉन को निकाल लेंगे, दैट इज सिंपल. बट सात इलेक्ट्रॉन, क्योंकि इलेक्ट्रॉन लेना हो या देना हो एनर्जी तो इन्वॉल्व होगी, and for seven electron there will be so much of energy needed. तो इतनी सारी एनर्जी हम ला नहीं सकते, इतनी सारी एनर्जी हम कर नहीं सकते, ठीक है। दैट्स वाई क्या होगा, यहां से सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन निकलेगा। क्योंकि देखो जैसे आप यहां से एक इलेक्ट्रॉन निकालोगे तो आउटर मोस्ट क्या बन गया इसका, एल सेल बन गया, नहीं बन गया। अभी इसका आउटर मोस्ट क्या है, एम सेल है। जैसे ही मैं यहां से एक इलेक्ट्रॉन निकालूंगा तो इसका आउटर मोस्ट क्या बन जाएगा, एल सेल बन जाएगा। और अगर आपको दिख रहा है तो एल सेल में यहां पे एट इलेक्ट्रॉन है।
ठीक है, और आउटर मोस्ट सेल को ही हम क्या कहते हैं, वैलेंस सेल कहते हैं। तो यहाँ पे अगर एम सेल से आपने इलेक्ट्रॉन निकाल दिया तो आउटर मोस्ट कौन हो गया, एल हो गया, नहीं हो गया? That means outer most shell L है जिसमें कितने हैं, 8 इलेक्ट्रॉन। दैट मींस हमारा जो मेटल है वो क्या हो गया, वो स्टेबल हो गया। इसका मतलब क्या है, जो मेटल है, सोडियम जो मेटल है, उसने अपने आप को स्टेबल कैसे करा, बस, uh, just by losing the electron. उसने अपने इलेक्ट्रॉन को लूज करा तो स्टेबल हो गया। अगर यहाँ पे 3 इलेक्ट्रॉन की बात करें तो इसको कितने गेन करने पड़ेंगे, 5 इलेक्ट्रॉन, और लूज कितने करने हैं, 3। तो 5 इलेक्ट्रॉन गेन करना is a tough task rather than 3 electron को लूज करना। तो यहाँ पे अगेन ये भी क्या करेगा, अपने 3 इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा, तो इसका आउटर मोस्ट क्या बन गया, 8 बन गया। ठीक है, दैट मींस जो आपके Metals हैं, Metals अपनी स्टेबिलिटी कैसे अचीव कर रहे हैं, just by losing the electron. इसलिए जो हमको कहा जाता है, जो आपके Metals होते हैं वो क्या होते हैं, वो होते हैं आपके इलेक्ट्रोपॉजिटिव। ठीक है, Metals को इलेक्ट्रोपॉजिटिव क्यों कहा जाता है, that is the reason behind it, क्योंकि जो Metals हैं उनके आउटर मोस्ट में आपके इलेक्ट्रॉन कितने हैं, 1 2 3, कम कम इलेक्ट्रॉन है जिनको वो इजीली लूज कर सकता है। ठीक है, क्योंकि गेन करने में बहुत ज्यादा एनर्जी चाहिए, क्योंकि उसको 4 5 6 इतने सारे इलेक्ट्रॉन्स को गेन करने पड़ रहे हैं, पर ये हमारे लिए टफ टास्क है। ठीक है, that is the reason behind कि क्यों मेटल आपके इलेक्ट्रोपॉजिटिव हो रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे इजीली उसका इलेक्ट्रॉन को लूज कर सकता है, और जो चीज अपने इलेक्ट्रॉन को इजीली लूज कर सकती है उसको हम इलेक्ट्रोपॉजिटिव कहते हैं। सिमिलरली इसका बिल्कुल उल्टा केस किसके साथ होता है, इसका उल्टा केस होता है हमारा Non-Metals के साथ। अब देखो Non-Metals क्या होते हैं, नॉन मेटल में होता है आपका जनरली गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन। क्यों भाई गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन क्यों होता है? अगर आप Non-Metals का आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन यहाँ पे देखिए तो क्या हो रहा है, देखो 5 है नहीं है, 6 है, 7 है, 5 6 7, दैट मींस 5 से लेके 7 तक वेरी कर रहा है, नहीं कर रहा है, 5 से लेके 7 तक वेरी कर रहा है। तो 5 से लेके 7 तक वेरी कर रहा है, इसका मतलब क्या है कि इसको 8, अब जैसे 5 वाले के लिए बात करें तो इसको 8 करने के लिए कितने चाहिए, इसको 3 इलेक्ट्रॉन 8 करने के लिए चाहिए अगर एक गेन करेगा तो इसको 3 गेन करने पड़ेंगे। पर अगर लूज की बात करें तो उसको 5 लूज करने पड़ेंगे। अब 5 इलेक्ट्रॉन को लूज करना again is a very difficult task rather than 3 electron को गेन करना। 3 इलेक्ट्रॉन को गेन करना इजी है, 5 को लूज करने के लिए आपको इतनी एनर्जी देनी पड़ेगी। तो क्या करेगा ये यहाँ पे गेन के लिए जाएगा, यहाँ पे जो ट्रांसफर होगा इलेक्ट्रॉन का बेसिकली कैसे होगा, गेन होके, यहाँ पे गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन होगा नहीं होगा। इसीलिए जो आपके Non-Metals है, इवन अगर आप ये 7 वाले के पास जाइए तो 7 को कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए अपना आउटर मोस्ट 8 करने के लिए, 8, बस एक इलेक्ट्रॉन चाहिए नहीं चाहिए, तो अपना वो एक इलेक्ट्रॉन गेन करेगा रादर देन 7 को लूज करने की बजाय। ठीक है, दैट्स वाई उसके आउटर मोस्ट में कितने हो जाएँगे, 8 इलेक्ट्रॉन हो जाएँगे। तो जो 8 इलेक्ट्रॉन करने का जो यहाँ पे सिलसिला आपको दिख रहा है बेसिकली या तो गेन से हो रहा है या फिर लूज से हो रहा है। तो कोई अपना पूरा का पूरा लूज कर दे रहा है, कोई अपना पूरा का पूरा गेन कर दे रहा है इलेक्ट्रॉन को। अब जो ये गेन और लूज होता है इसी की वजह से क्या होता है, ये जो Metals और Non-Metals हैं ये इलेक्ट्रोपॉजिटिव और इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं। अब देखो Metals ने अपना लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन करा नहीं करा, यानी कि वो क्या होगा, उसके ऊपर पॉजिटिव बनेगा नहीं बनेगा चार्ज, वहाँ से इलेक्ट्रॉन लॉस हो रहा है तो क्या होगा, पॉजिटिव चार्ज आएगा। यहाँ पे क्या हो रहा है नॉन मेटल में, यहाँ पे इलेक्ट्रॉन गेन हो रहा है, और अगर इलेक्ट्रॉन गेन हो रहा है तो यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आएगा, सीधी सी बात है। तो जब पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज आपने बना दिए, ठीक है, जब पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज आपके बन गए तब जाके यहाँ पे ionic bond का फॉर्मेशन शुरू होता है। पहली बात समझ में आई? तो ionic bond बनने के लिए आपके क्या बननी चाहिए, आयंस बननी चाहिए, तभी इसको ionic bond कहता है। Ionic bond मतलब क्या होता है, ऐसा बॉन्ड जो आयंस की हेल्प से बना होता है। बात समझ में आई? और आयंस कैसे बनते हैं? आयंस आपके कभी भी शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से नहीं बनते हैं बच्चा, वो हमेशा बनते हैं आपके ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन से। और ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन मतलब दो ही चीजें होती हैं, ट्रांसफर में आइदर आपका गेन होगा और आइदर लॉस होगा। बात को समझना, ठीक है। तो आइदर आपके इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा या फिर आइदर आपके इलेक्ट्रॉन को लॉस करेगा, तभी जाके आपका ट्रांसफर होगा इलेक्ट्रॉन का। तो गेन कौन करेगा आपके Non-Metals, और लॉस कौन करेगा आपका Metals. तो Metals आपके जनरली इलेक्ट्रो पॉजिटिव होते हैं और Non-Metals क्या होते हैं, इलेक्ट्रो नेगेटिव। यही बात हमने देखी थी, नहीं देखी थी? ठीक है, ये हमने पहले भी बातें देखी थी, metals are electropositive and non metals are electronegative. This is the basic thing regarding the bonding of the, uh, metals and non metal. तो मेटल और नॉन मेटल की bonding का जो बेसिक थिंग आपको समझ में आनी चाहिए, that is the electronic configuration, कि कौन आपका मेटल, uh, मेटल लूज करेगा तो क्यों कर रहा है, नॉन मेटल गेन कर रहा है तो क्यों कर रहा है। ठीक है, इतनी बात I hope आप सबको समझ में आई होगी। चलो, अब जब इतनी बात समझ में आ गई कि जो Metals हैं वो इजीली किसमें चेंज हो सकते हैं, पॉजिटिव आयन बना सकते हैं। क्या बना सकते हैं? पॉजिटिव आयन बना सकते हैं बाय लूजिंग देयर इलेक्ट्रॉन। और जो आपके Non-Metals हैं, they can just gain the electron and make the negative ion. तो आपके Metals पॉजिटिव आयन में कन्वर्ट होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, कटायन। और जो आपके Non-Metals हैं वो आपके नेगेटिव आयन में चेंज हो सकते हैं, that is known as anion. तो कटायन और अनायन आपके यहाँ पे बन जाते हैं। और पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज अगर आसपास हो, ध्यान से समझना, पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज अगर आसपास हो तो क्या होगा, उनके बीच में अट्रैक्शन होगा नहीं होगा? पॉजिटिव और नेगेटिव हमेशा आपस में अट्रैक्ट करते हैं। तो अगर पॉजिटिव चार्ज का एक एलिमेंट आपके पास है और नेगेटिव चार्ज का आपके पास एक आयन, यानी कि पॉजिटिव आयन और नेगेटिव आयन, आपके पास अगर दो आयन्स हैं पॉजिटिव और नेगेटिव, तो वो जब एक दूसरे के पास होंगे तो उनमें क्या होगा, एक अट्रैक्शन फोर्स जनरेट होगा। किसकी वजह से? Because of opposite charge, क्योंकि हमने पढ़ा है opposite charge always attract each other and same charge always repel each other. तो यहाँ पे कौन से चार्ज यहाँ पे डेवलप हो रहे हैं, positive and negative. That's why metal और नॉन मेटल के बीच में क्या होता है, bonding आपकी बनती है। ठीक है, this is the basic reason. चलो, तो अगर आपको इतनी बात समझ में आई तो इसको मैं थोड़ा सा और आगे बढ़ाता हूं। तो देखो यहाँ पे क्या लिखा है, वही लिखा है कि metallic atom changes into positive ions by losing their electrons while the non metals atom changes into negative ion by gaining the electron. और आपको समझ में आ चुका है कि क्यों नॉन मेटल गेन कर रहा है और क्यों मेटल लॉस कर रहा है। ठीक है, अब जब आपके पास एक मेटल है, फॉर एग्जांपल मैं मेटल को यहां से एम से रिप्रेजेंट करता हूं और नॉन मेटल को मैं यहां से एक्स से रिप्रेजेंट करता हूं, तो आपका जो मेटल है, मेटल में किसमें कन्वर्ट हो गया, मेटल आपका कन्वर्ट हो गया एम प्लस में।
मेटल आपका, अ, कन्वर्ट हो गया एम प्लस में, यानी कि उसने अपना एक इलेक्ट्रॉन यहां से लूज करा होगा, नहीं करा होगा, मेटल ने अपना एक इलेक्ट्रॉन लूज करा, उसके, उसके, उसके ऊपर एक पॉजिटिव चार्ज आ गया। सिमिलरली जो इलेक्ट, जो ये नॉन मेटल है, अब देखो नॉन मेटल को अपना इलेक्ट्रॉन गेन करना है। अब ये इलेक्ट्रॉन लाएगा कहां से? अब ये इलेक्ट्रॉन कहीं आसमान से तो आएगा नहीं कूद के, ये इलेक्ट्रॉन कहीं ना कहीं किसी एलिमेंट से तो आना ही चाहिए ना। तो वो इलेक्ट्रॉन जिस भी एलिमेंट से आपका आएगा वो कौन है? वो मेटल है। तो मेटल जो अपना इलेक्ट्रॉन लूज कर रहा है वही इलेक्ट्रॉन को क्या कर रहा है, नॉन मेटल यहाँ पे गेन कर रहा है। तो ये जो इलेक्ट्रॉन जो यहाँ से नॉ-, आपका जो मेटल ने यहाँ से जो इलेक्ट्रॉन दिया है, इसी इलेक्ट्रॉन को यहाँ से नॉन मेटल ने यहाँ से गेन करा और ये क्या बन गया, ये आपका बन गया एक्स माइनस, ठीक है। ये आपका क्या बन गया, ये आपका बन गया एक्स माइनस। तो देखो अब यहाँ पे क्या बन गया आपका एम प्लस बन गया और यहाँ से एक्स माइनस बन गया, बन गया नहीं बन गया। अब एक कटायन बन गया, एक अनायन बन गया, यानी कि आपका जो ये एम प्लस था और साथ ही साथ आपका क्या बन गया एक्स माइनस। ये जो आपके पास जो नॉन मेटल के पास जो ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आया है किसकी वजह से आया है, ये मेटल का ही वो इलेक्ट्रॉन है जो अभी मेटल ने यहाँ से लूज करा था। अब क्या हुआ भैया, यहाँ पे आपका एक पॉजिटिव आयन बन गया जिसको हम कटायन बोलते हैं, और यहाँ पे आपका एक नेगेटिव आयन बन गया जिसको हम अनायन बोलते हैं। और अब जब ये कटायन और अनायन आपस में एक दूसरे के पास रखे होंगे तो इनके बीच में जनरेट होता है एक फोर्स, ठीक है, एक फोर्स जनरेट होता है इनके बीच में जिसको हम कहते हैं electrostatic force of attraction, electrostatic force of attraction, ठीक है। कभी भी एक पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज के बीच में एक फोर्स जनरेट होता है जिसको हम बोलते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, ठीक है। कभी भी पॉजिटिव और नेगेटिव अगर एक दूसरे के पास आ रहे हैं तो किसकी वजह से आते हैं, उनके बीच में अट्रैक्शन फोर्स आने लग जाता है, क्योंकि पॉजिटिव नेगेटिव को पता है हमेशा एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स, ठीक है। इलेक्ट्रोस्टैटिक मतलब होता है स्टैटिक चार्जेस, इलेक्ट्रिक, ये देखो यहाँ पे स्टैटिक चार्ज है, रुका हुआ चार्ज है, रुका हुआ चार्ज है, दोनों के दोनों जब एक दूसरे के पास आएंगे तो एक दूसरे को अट्रैक्ट होंगे। अब जब एक दूसरे को अट्रैक्ट होते हैं तो तब जाके यहाँ पे क्या बनता है, यहाँ पे बनता है एक bond that is known as M X. M के ऊपर प्लस चार्ज है, एक्स के ऊपर माइनस चार्ज है, तो इस टाइप का आपका एक बॉन्ड बन जाता है। यानी कि इनके बीच में जो बॉन्ड बना है, जो इनके बीच में बॉन्ड बना है, जो कंपाउंड, ये जो एम आपका एक आयन था, एक्स आपका एक आयन था, ये दोनों के ऊपर क्या थे, चार्जेस थे, एक के ऊपर पॉजिटिव एक के ऊपर नेगेटिव। अब ये पॉजिटिव नेगेटिव के क्या हुआ, इनके बीच में अट्रैक्शन फोर्स जनरेट हुआ, और ये अट्रैक्शन फोर्स की वजह से क्या हुआ, ये अब एक दूसरे के पास आने लगे। और अट्रैक्शन फोर्स कौन सा था, याद रखना, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, ठीक है। तो आपको यहां पे क्या दिख रहा है, उनके पास आने की वजह से क्या हुआ, उनकी बॉन्डिंग हुई नहीं हुई, यहाँ पे दोनों के दोनों एक दूसरे के पास आ गए। क्यों आए पास, क्योंकि उनके बीच में अट्रैक्शन फोर्स जनरेट हो रहा है, ठीक है। तो अब ये कंपाउंड बन गया नहीं बन गया, ये एक आपका कंपाउंड बन गया, ठीक है, ये आपका एक कंपाउंड बन गया। अब ऐसे compound which contain this type of bond, अब इस बॉन्ड का नाम क्या होता है, इस बॉन्ड का नाम होता है इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड। क्या नाम होता है, इसका नाम होता है इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड। यानी कि ऐसे कंपाउंड लाइक एम प्लस और एक्स माइनस, इस टाइप के कंपाउंड आपके कोई भी होंगे, एम प्लस और एक्स माइनस टाइप का जो भी आपके पास कंपाउंड होगा, इस कंपाउंड का नाम होता है आपका इलेक्ट्रोवेलेंट कंपाउंड, ठीक है। इस टाइप के जो बॉन्ड होते हैं इस टाइप का जो बॉन्ड आपको कहीं भी मिलेगा, जो किसकी वजह से होता है, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन की वजह से जो भी बॉन्ड आपका बनेगा, that is known as the electrovalent bond. तो आपके पास ये एमएक्स टाइप का एक कंपाउंड था, ठीक है, एमएक्स टाइप का जो कंपाउंड था, इसके अंदर हमने क्या देखा, इसके अंदर हमने देखा कि इसके अंदर एक बॉन्ड है जो किसकी वजह से बना है, पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज के अट्रैक्शन की वजह से बना है, that is, that's why this type of bond is known as the electrovalent bond. अब ऐसे कंपाउंड जिसमें ये इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड आपका पाया जाता है, इन्हीं को क्या कहते हैं, इन्हीं को हम कहते हैं आयोनिक कंपाउंड, या इसी टाइप के बॉन्ड का हम दूसरा नाम भी कहते हैं ionic bond. ठीक है, इसको आप इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड कहिए या फिर और करके इसको मैं ionic bond कहूं। बात समझ में आई? तो जो ionic bond होता है, it is nothing, it is just very simple type of bond. ये क्या, ये कैसे कंपाउंड में दिखेगा आपको? ये ऐसे कंपाउंड में दिखेगा जिनमें उनके एटम्स ने अपना जो स्टेबिलिटी है कैसे अचीव करी, बाय ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन। देखो ये जो बॉन्ड बना यहाँ पे, जो M प्लस और X माइनस बॉन्ड है, ये जो MX के बीच में जो ये जो M प्लस था ये स्टेबल था नहीं था, बिकॉज क्यों था स्टेबल, क्योंकि इसका ऑक्टेट पूरा है, ये X माइनस का भी अपना, अ, ऑक्टेट पूरा है, क्योंकि दोनों ने एक ने लॉस करके अपना आठ करा, एक ने गेन करके अपना आठ करा। अब ये दोनों का ऑक्टेट तो कंप्लीट हो गया, बट क्या हुआ, because of this positive and negative charge के बीच में एक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन जनरेट हुआ, जिसकी वजह से उन्होंने एक कंपाउंड बना लिया। ठीक है, अब जो ये कंपाउंड बना तो यहाँ पे एक बॉन्ड बना होगा। अब इसी बॉन्ड को क्या कहते हैं, इसी बॉन्ड को कहते हैं हम ionic bond या फिर electrovalent bond. That means ionic और इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड को मैं शॉर्ट में कह सकता हूं, this is the bond which is form with the help of sharing of electron. ठीक है, तो ऐसा बॉन्ड भैया, ऐसा बॉन्ड जो आपका शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से बनता है, दिमाग में रखना मैं इस बात को, जो sharing of electrons, sorry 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 this is not the sharing of electron, let me correct myself. ठीक है, ये शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन थोड़ी ना हुआ है, यहाँ पे जो ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ ना, इसने अपना इलेक्ट्रॉन पूरा का पूरा इसको ट्रांसफर कर दिया। शेयरिंग मतलब क्या होता है, एक तूने दिया एक मैंने दिया, तो यहाँ पे क्या हुआ, यहाँ पे आपका हुआ है ट्रांसफर। क्या हुआ यहाँ पे, यहाँ पे हुआ आपका ट्रांसफर। तो बेसिकली ऐसा बॉन्ड जो आपका ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन से बना है उसको कहते हैं हम ionic bond. ठीक है, काफी सिंपल है ionic bond. तो this is the basic thing which you have to know about कि ionic bond आपका बनता कैसे है। एक मेटल होता है, एक नॉन मेटल होता है। मेटल की टेंडेंसी लूज करने की होती है, नॉन मेटल की टेंडेंसी गेन करने की होती है। तो ऐसे करके हमारा पूरा का पूरा बॉन्ड बन जाता है, जिस बॉन्ड को हम कहते हैं ionic bond और इलेक्ट्रोवैलेंट बॉन्ड। ठीक है, तो this is the basic thing about the ionic bond. Now coming to our some of the example. अब हम कुछ देखते हैं कि आ, कुछ कंपाउंड देखते हैं जिसमें हम चेक करेंगे कि ionic bond कैसे बन रहा है। ठीक है, चलो, so let's see, let's start with our first thing, that is formation of sodium chloride. Sodium chloride का फॉर्मेशन देखते हैं। देखो अब सोडियम क्लोराइड क्या होता है, आप सभी को पता है सोडियम क्लोराइड हमने पहले ही पढ़ा था, दैट इज NaCl, जिसको हम कॉमन सॉल्ट भी कहते थे, याद है। इससे हमने बहुत सारे कंपाउंड भी देखे थे अपने, लास्ट चैप्टर में एसिड एंड बेसिस में, ठीक है। तो NaCl जो आपका होता है that is known as common salt. अब ये NaCl क्या है, ये कैसे बनता है, वी विल सी कि NaCl कैसे बनता है। देखो बनाने से पहले आपको बस एक चीज दिमाग में रखनी है। सबसे पहले क्या करना है, आपको Na का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखिए और आप क्लोरीन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखिए, ठीक है। आपको पता है Na, Na का एटॉमिक नंबर होता है 11, क्लोरीन, क्लोरीन का एटॉमिक नंबर होता है आपका कितना होता है, आपका होता है क्लोरीन का, अ, 17, ठीक है, ओके। तो क्लोरीन आपका 17 हो गया, ठीक है। अब क्या है, ध्यान से समझना इस बात को, ठीक है। सोडियम आपका 11 हो गया, क्लोरीन आपका 17 हो गया। अब आप इनका क्या करना है, सबसे पहले आप इनका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखिए। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा, सोडियम का पहले 2 बढ़ते हैं, फिर 8 बढ़ते हैं, फिर 1 होता है, होता है नहीं होता है। क्लोरीन का क्या हो जाएगा, क्लोरीन का हो जाएगा आपका 2 8 और कितना हो जाएगा 7, ठीक है। अब यहाँ पे अगर आप आइडेंटिफाई करिए तो आपको दिख भी रहा होगा आपका जो सोडियम है ये आपका मेटल होता है और ये जो क्लोरीन है ये आपका क्या होता है, नॉन मेटल होता है, ठीक है। अब मेटल की टेंडेंसी क्या, देखो अब इसका एक इलेक्ट्रॉन है ना, तो मेटल क्या चाहेगा, मेटल क्या चाहेगा, मेटल चाहेगा कि मैं अपने इस इलेक्ट्रॉन को लूज कर दूं तो उसको 8 मिल जाएगा। और क्लोरीन क्या चाहेगा, क्लोरीन को भी एक इलेक्ट्रॉन चाहिए नहीं चाहिए, क्लोरीन को भी एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, तो उसका ये 7 का 8 बन जाएगा। तो यहाँ पे देखो अब इनके बीच में म्यूचुअल एक अंडरस्टैंडिंग टाइप की बन गई है। अच्छा, मेटल को एक इलेक्ट्रॉन लूज करना है और उसी इलेक्ट्रॉन को अगर क्लोरीन गेन कर देगा तो क्या बन जाएगा, वो भी ऑक्टेट अचीव कर लेगा और मेटल भी आपका ऑक्टेट अचीव करेगा। तो दोनों का ऑक्टेट बन जा रहा है आपका just by losing one electron and gaining one electron. तो ये इस टाइप की जब कंडीशन आपकी क्या होती है, इस टाइप की जब कंडीशन आपकी जनरेट होती है, जब इस टाइप की कंडीशन आपकी बनने लगती है कि एक लॉस करके जीत रहा है और एक मतलब एक लॉस करके अपना ऑक्टेट पूरा कर रहा है और एक गेन करके अपना ऑक्टेट पूरा कर रहा है, तो यहीं पे आपकी वो कंडीशन बनने लग जाती है कि आपका ionic bonding बनने के यहाँ पे चांसेस ज्यादा हो जाते हैं, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे ध्यान से लिखूं तो देखो कैसे लिख सकते हैं इसको, इसको आप लिख सकते हो जैसे आपका Na है तो Na के आउटर मोस्ट में कितना इलेक्ट्रॉन है, Na के आउटर मोस्ट में है एक इलेक्ट्रॉन, ठीक है। ये आपका हो गया Na का। अब हम इसे डॉट स्ट्रक्चर से, जो हमारे लुईस का जो डॉट स्ट्रक्चर था हम उसको फॉलो करते हैं नॉर्मली बॉन्डिंग के लिए। तो यहाँ पे जो आपका क्लोरीन है, क्लोरीन के आउटर मोस्ट में कितने देखे हमने, क्लोरीन के आउटर मोस्ट में देखे यहाँ पे 7 इलेक्ट्रॉन। तो मैं क्लोरीन के इलेक्ट्रॉन को किससे दिखा रहा हूं, मैं क्लोरीन के इलेक्ट्रॉन को यहाँ पे क्रॉस से दिखा रहा हूं, ठीक है। मैं क्लोरीन के इलेक्ट्रॉन को किससे रिप्रेजेंट कर रहा हूं, क्रॉस से रिप्रेजेंट कर रहा हूं। अब यहाँ पे देखो होगा क्या, यहाँ पे होगा क्या, देखो आपका जो ये जो सोडियम है इसके आउटर मोस्ट में जो ये एक इलेक्ट्रॉन दिख रहा है, ठीक है, अगर ये इसको लूज कर दे और ये इसको लूज करके किसको दे दे, ये इसको लूज करके यहाँ पे इस क्लोरीन को दे दे, ठीक है। यहाँ पे अगर ये अपने इस इलेक्ट्रॉन को दे दे तो क्या होगा, सोडियम के आउटर मोस्ट में 8 आ गए नहीं आ गए, देखो क्योंकि अगर इसने 1 को लूज करा तो इसके 8 आ गए, और क्लोरीन ने अपना ये एक इसमें ऐड कर दिया तो 7 प्लस 1 8 हो जाएँगे। देखो यहाँ पे 8 हो गए नहीं हो गए। तो क्या होगा, ये जो आपका सोडियम होगा ये सोडियम किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, सोडियम आपका कन्वर्ट हो जाएगा Na प्लस में, क्योंकि इसने एक इलेक्ट्रॉन लूज करा है। और यहाँ पे क्लोरीन किसमें कन्वर्ट हो जाएगा, क्लोरीन हो जाएगा आपका Cl माइनस में। होगा नहीं होगा, कैसे हुआ ये आपका? ऐसे हुआ जी, जो सोडियम था, सोडियम ने अपना एक इलेक्ट्रॉन लूज करा तो आपका क्या बन गया यहाँ पे Na plus, और वो एक इलेक्ट्रॉन निकल गया यहाँ से, ठीक है। अब क्या हुआ, यहाँ पे जो क्लोरीन था, ठीक है, ये जो क्लोरीन था इसको एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत थी नहीं थी। अब इसने क्या करा, इसने यही वाला इलेक्ट्रॉन, जो ये इलेक्ट्रॉन यहाँ पे जो सोडियम ने इसको लूज करा है, इस वाले इलेक्ट्रॉन को इस क्लोरीन ने क्या करा, यहाँ से गेन करा और क्या बना लिया, अपना Cl minus बना लिया, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो आपको इलेक्ट्रॉन दिख रहा है, ये वाला इलेक्ट्रॉन और ये वाला इलेक्ट्रॉन, ये both electrons are the same electron. जो सोडियम ने यहाँ से लूज करा था फर्स्ट स्टेप में, वही इलेक्ट्रॉन वहां से क्लोरीन ने गेन करा है। तो आपका क्या बन के आ गया, आपके पास बन के आ गया Na plus और Cl minus. देखो Na plus और Cl minus बन के आ गया, नहीं आ गया, यहाँ से Na plus बन के आया, यहाँ से Cl minus. अब क्या होगा, एक पॉजिटिव चार्ज एक नेगेटिव चार्ज है, इनके बीच में क्या जनरेट होगा, इनके बीच में electrostatic force of attraction generate होगा नहीं होगा। अब वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कैसे क्या होगा, ये दोनों एक दूसरे के पास आने लगेंगे और ये दोनों एक दूसरे के जब पास आएंगे तो क्या होगा, यहाँ पे एक बॉन्ड बनेगा that is known as NaCl, ठीक है, और जिसको मैं लिखता हूं Na plus और Cl minus. और ये किस टाइप का बॉन्ड है, this is known as the ionic bond, ठीक है। ये आयोनिक बॉन्ड है भैया। और ये क्यों आयोनिक कहलाया, क्योंकि ये जो बॉन्ड बना है किसकी वजह से बना है, ये आयंस की हेल्प से बना है। ये आपका क्या है, ये आपका एक पॉजिटिव आयन है नहीं है, ये आपका क्या है, ये आपका नेगेटिव आयन है नहीं है, यानी कि एक पॉजिटिव आयन और एक नेगेटिव आयन की वजह से एक बॉन्ड बना, यानी कि बेसिकली आयंस की हेल्प से जो बॉन्ड बनते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, आयोनिक बॉन्ड कहते हैं। तो NaCl में क्या देखा हमने, हमने फॉर्मेशन ऑफ NaCl देखी यहाँ पे कि NaCl कैसे बना। हमने पहले Na का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन चेक करा, Cl का इलेक्ट्रॉन, हमने, हमने चेक करा किसको कितनी नीड है, ठीक है, किसको कितनी नीड है उसके हिसाब से उसमें लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन और गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ। देखो यहाँ पे लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ इधर वाले में, इस वाले में गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन हुआ। तो लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन और गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन से क्या हुआ, आपका पॉजिटिव और नेगेटिव आयन बना। और जब पॉजिटिव और नेगेटिव आयन आपके बन जाते हैं और वो एक दूसरे के पास में रखे तो क्या होगा, उनके बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन आपका जनरेट होगा। ये इसका एटॉमिक डायग्राम है, अगर आप ध्यान से यहाँ पे इस एटॉमिक डायग्राम की ओर को एक बार ध्यान से देखो, देखो क्या दिखा रहा है, वही दिखा रहा है, सोडियम एटम आपका है, तो सोडियम एटम के आउटर मोस्ट में आपके देखो यहाँ पे आठ, पहले, पहले वाले में दो इलेक्ट्रॉन है, फिर आठ है और लास्ट में फिर एक रेड कलर का इलेक्ट्रॉन आपको दिखा रखा है जो कि सबसे लास्ट वाले सेल में, that is M cell में, ठीक है। और क्लोरीन को अगर आप ध्यान से देखो तो क्लोरीन के आउटर मोस्ट में सेवन इलेक्ट्रॉन है जो कि आपके ब्लू कलर से दिखा रखे हैं आपको। ये जो आपके क्लोरीन है, क्लोरीन के आपके आउटर मोस्ट में कितने इलेक्ट्रॉन है, यहाँ पे सेवन इलेक्ट्रॉन है जिनको आप ब्लू से दिखा रहे हैं, दिखा रहे नहीं दिखा रहे, ये ब्लू से इलेक्ट्रॉन दिखा रहे नहीं दिखा रहे, यहाँ पे भी ब्लू, यहाँ पे भी ब्लू और यहाँ पे भी ब्लू। ये जो एक यहाँ पे जो स्पेस खाली है, ध्यान से देखो यहाँ पे एक स्पेस खाली है, इस स्पेस पे जाके क्या हुआ, इस स्पेस पे जाके जो सोडियम का अपना आउटर मोस्ट एक ऑड इलेक्ट्रॉन जो उसके पास पड़ा था, इसने अपना इलेक्ट्रॉन यहां पे वो दे दिया। कहां पे दे दिया, क्लोरीन के आउटर मोस्ट में जो एक ही कमी थी वहां पे दिया। तो देखो क्या हुआ, आपका जो सोडियम था, सोडियम आपका, आपका ऐसा हो गया नहीं हो गया, तो उसने एक इलेक्ट्रॉन लूज करा तो उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया, देखो Na plus बन गया नहीं बन गया। और साथ ही साथ जो आपका क्लोरीन था, क्लोरीन के ऊपर एक नेगेटिव चार्ज आ गया बिकॉज उसने ये जो रेड कलर का इलेक्ट्रॉन जो अभी आपको सोडियम में दिख रहा था वो इसने ले लिया, तो यहाँ पे क्या बन गया आपका Cl माइनस बन गया।
तो Na plus और Cl minus बन गया नहीं बन गया आपका? अब Na plus और Cl minus जब आपका बनता है तो वो एक दूसरे के पास आ जाएंगे, ठीक है, वो एक दूसरे के पास आ जाएंगे, मतलब ये दूर दूर नहीं रह सकते। अब अब ये दोनों एक दूसरे के दूर दूर नहीं रह सकते। वाई? बिकॉज अब इनके बीच में पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज आ चुका है, और पॉजिटिव और नेगेटिव आने की वजह से क्या होगा, ये दोनों एक दूसरे के पास दूर दूर ना रह के क्या चले जाएंगे, ये एक दूसरे के पास पास आ जाएंगे। अब पास पास कैसे आएंगे बच्चा, ये पास पास कैसे आएंगे? बहुत सिंपल है, क्योंकि आपका पॉजिटिव और नेगेटिव चार्ज हम सबको पता है क्या करते हैं, एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, नहीं करते हैं। तो ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे और एक दूसरे के पास पास जाके खड़े हो जाएंगे, तो क्या हो जाएगा आपका NaCl टाइप का क्या बन जाएगा, एक कंपाउंड बन जाएगा, जिसको हम कॉमन सॉल्ट बोलते हैं। This is basically the structure of NaCl। अगर मैं इसको आपको दिखाऊं तो NaCl का जो स्ट्रक्चर होता है इसको कहते हैं क्रिस्टलाइन लैटिस, ठीक है, क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर होता है इसका, ठीक है। क्यों कह रहे हैं, देखो यहाँ पे एक एक क्रिस्टल टाइप का एक क्यूब टाइप का बनाता है आपका। इस क्यूब में अगर मैं अरेंजमेंट आपको दिखाऊं, ये जो आपका क्यूब यहाँ पे बना है, इसमें देखो क्लोरीन जो आपके ग्रीन से दिखाए जा रहे हैं, यानी कि जो ग्रीन कलर के बॉल है आपके सारे के सारे क्लोरीन है, और जो रेड कलर के बॉल है सारे के सारे आपके सोडियम है। तो यहाँ पे देखो, अगर आप ध्यान से देखो तो जितने आपके यहाँ पे क्लोरीन है उतने ही आपके सोडियम है। इस बात को ध्यान से समझना आप सब कि जो आयोनिक स्ट्रक्चर में जो यहाँ पे आपको ये NaCl जो आपको बता रहा है, ये आपको ये बता रहा है कि NaCl का जब भी कंपोजिशन आपका बनता है, ये जो आपका यहाँ पे जो क्रिस्टलाइन लैटिस जो आपका बना रखा है, ये this is the orderly arrangement of the ions in the crystal, ठीक है। यहाँ पे आपका अरेंजमेंट ऑफ आयंस होता है कि अगर मैं एक क्रिस्टल में, एक एक क्यूब फॉर्म में ये Na और Cl के एटम्स या फिर इनके आयंस को जब मैं इनको अरेंज करूंगा तो किस टाइप से अरेंजमेंट होगा। तो ये आपको क्या बताता है, ये क्रिस्टल लैटिस जो आपके सामने जो स्ट्रक्चर बनाया है आपको क्या बता रहा है, this is basically telling you कि ये क्या बता रहा है। देखो ये आपको सिंपल सा ये बता रहा है कि अगर आपको Na और Cl का एक कंपाउंड बनाना है तो भले ही आपको यहाँ पे एक से ज्यादा Cl दिख रहे होंगे और एक से ज्यादा Na दिख रहे होंगे, बट अगर आप ओवरऑल काउंट करेंगे तो इसके अंदर जितने Na होंगे उतने ही आपके Cl भी होंगे, यानी कि यहाँ पे जो Na प्लस के जो आयंस होंगे this is equal to Cl minus के आयन। तो जो क्रिस्टलाइन जो स्ट्रक्चर होता है ये आपका ये बताता है कि कितने कटायन और कितने अनायन, यानी कि इनका रेशियो क्या है। यहां पे अगर मैं बात करूं आपसे तो ये स्ट्रक्चर आपको ये बता रहा है कि यहाँ पे Na प्लस और Cl माइनस हमेशा इक्वल अमाउंट पे रहेंगे। NaCl का जब भी आपका स्ट्रक्चर बनेगा, फॉर्मेशन होगा, तो वहां पे Na प्लस के जितने आयन होंगे उतने ही वहां पे Cl माइनस के भी आयन वहां पे प्रेजेंट होने चाहिए। तो बेसिकली क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर हमें यही यहां से इंफॉर्मेशन देता है। So this is known as the formation of sodium chloride. Very simple, क्या होता है, जस्ट एक ने लॉस करा एक ने गेन करा। One more example we can see, ठीक है, एक और एग्जांपल देखते हैं हम ध्यान से। Okay, formation of magnesium oxide. Magnesium oxide का देखते हैं ध्यान से, देखो मैग्नीशियम ऑक्साइड, मैग्नीशियम क्या होता है, Mg, ठीक है, मैग्नीशियम होता है आपका Mg। अब Mg के आउटर मोस्ट में कितने इलेक्ट्रॉन होंगे, Mg के आउटर मोस्ट में होता है बेटा बारह, सोडियम मैग्नीशियम, सोडियम के बाद ही आपका मैग्नीशियम आता है। तो मैग्नीशियम का अगर मैं इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखूं तो कितना हो जाएगा, टू एट एंड टू हो जाएगा, नहीं हो जाएगा बताइए। और साथ में कौन है आपका, ऑक्सीजन प्रेजेंट है, कौन है, ऑक्सीजन आपका साथ में है, ठीक है। तो ऑक्सीजन आपका साथ में, तो ऑक्सीजन को किससे दिखाते हैं, ओ से। ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट में कितने, आठ एटॉमिक नंबर होता है, तो उसके आउटर मोस्ट में कितने हो जाएंगे, टू एंड सिक्स।
अब यहाँ पे आप अगेन ध्यान से देखिए क्या हो रहा है। अगर आप यहाँ पे फिर से देखेंगे तो क्या है, मैग्नीशियम के आउटर मोस्ट में दो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, और इसको अपना ऑक्टेट पूरा करना है तो क्या करेगा, इन दो को लूज करेगा नहीं करेगा, क्योंकि उसका दो को लूज करना इजी है। तो आपका जो मैग्नीशियम होगा वो यहाँ से Mg कितना बनाएगा, टू प्लस बनाएगा बच्चा, क्योंकि उसने दो इलेक्ट्रॉन लूज करे तो उसके ऊपर कितना चार्ज आएगा, दो प्लस आएगा नहीं आएगा। सिमिलरली जो आपका यहाँ पे ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट में क्या है, ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट में छह इलेक्ट्रॉन है नहीं है, और ये छह इलेक्ट्रॉन इसको आठ चाहिए नहीं चाहिए। अब आठ चाहिए तो छह में, अभी छह को लूज करना टफ है, इससे अच्छा वो दो को गेन करना चाहेगा, तो क्या करेगा, ये जो ऑक्सीजन होगा जो इसने ये दो इलेक्ट्रॉन यहां से लूज करें, जो यहां से ऑक्सीजन ने जो ये दो इलेक्ट्रॉन यहां से लूज करें, ये दो इलेक्ट्रॉन को ये ऑक्सीजन यहां से गेन करेगा, ठीक है। ये जो ऑक्सीजन है आपका यहाँ पे, ये इन दो इलेक्ट्रॉन को यहां से गेन करेगा। बेसिकली इसको मैं लिखने का तरीका ये होता है हाफ ओ टू, क्योंकि ऑक्सीजन आपका कभी भी ऐसे ओ में नहीं पाया जाता है, हमेशा ओ टू फॉर्म में पाया जाता है। तो क्या होगा, यहां से दो इलेक्ट्रॉन को लूज करेगा और ये जो दो इलेक्ट्रॉन इसने लूज करे थे वही ऑक्सीजन यहाँ पे गेन करेगा। तो क्या बन जाएगा, यहाँ पे आपका O2 माइनस बन जाएगा, नहीं बन जाएगा, क्या बन जाएगा आपका O2 माइनस बन जाएगा, यानी कि यहाँ पे एक नेगेटिव आयन बन गया और ऊपर आपका एक पॉजिटिव आयन बन गया। ये क्यों बना है, because in order to achieve the stability. तो इसने ये दो यहां से गेन करे तो इसके आउटर मोस्ट में एट हो गए और इसके आउटर मोस्ट में हमेशा यहाँ पे आपके एट हो गए। अब दोनों के आउटर मोस्ट में एट एट हो गए, नहीं हो गए, बट क्या हुआ इसकी वजह से, इसकी वजह से ये हुआ कि एक आपका टू प्लस बन गया और एक आपका टू माइनस बन गया। अब आपका टू प्लस बन गया और टू माइनस बन गया तो क्या होगा नेक्स्ट स्टेप, देखो अब ध्यान से देखो, आपके पास Mg टू प्लस है और आपके पास साथ ही साथ यहाँ पे O2 माइनस है, तो ये दोनों आपस में रिएक्ट करेंगे तो क्या बनाएंगे, ये यहां से बना देंगे MgO, ठीक है, क्या बना देंगे MgO। अब ये MgO आप ऐसा मत सोचना कि ये बॉन्डिंग यहाँ पे बस क्यों हुआ होगा, क्योंकि बिकॉज यहाँ पे भैया इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा, ये पॉजिटिव है ये नेगेटिव है, तो पॉजिटिव नेगेटिव आपस में एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे नहीं करेंगे, और अट्रैक्ट करने की वजह से एक दूसरे के पास आ जाएंगे। इसको मैं और ऐसे भी लिख सकता हूं Mg2 प्लस और O2 माइनस, ठीक है, ऐसा भी इसको लिखा जा सकता है, बिकॉज ये बॉन्ड ऐसा नहीं है कि भैया ये बहुत स्ट्रांग नहीं है आपस में, ये स्ट्रांग बॉन्ड नहीं है इतना, क्यों, बिकॉज क्योंकि वो एक दूसरे के पास आ नहीं रहे ना अच्छे से, वो तो खाली because of electrostatic force of attraction एक दूसरे के पास बस ऐसे खड़े हो जाए। देखो ये, ये इसका एटॉमिक डायग्राम, अगर आप ध्यान से देखो तो इसने अपने दो इलेक्ट्रॉन जो थे इसके आउटर मोस्ट में, ये वाला और ये वाला, ये इसने ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट सेल में यहाँ पे दे दिए। ये एरो आर रिप्रेजेंटिंग इसने दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे दे दिए। तो देखो यहाँ पे क्या हुआ, इसने दो इलेक्ट्रॉन दिए थे, उसके ऊपर दो पॉजिटिव चार्ज आया नहीं आया, और इसके आउटर मोस्ट में आठ हो गए। ये देखो दो, दो चार पांच छह और एक सात आठ, जबकि यहाँ पे ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट में देखो तो ऑक्सीजन के ऊपर टू माइनस चार्ज आ गया, क्योंकि उसने दो इलेक्ट्रॉन गेन करें और एक इलेक्ट्रॉन एक नेगेटिव चार्ज अपने साथ कैरी करता है, तो इसके आउटर मोस्ट में कितने हो गए, एट इलेक्ट्रॉन हो गए, ठीक है। तो इन, तो in this way this MgO यानी कि मैग्नीशियम ऑक्साइड जो आपका होता है MgO, आपने उसका भी फॉर्मेशन देख लिया, तो बात समझ में आई। तो देखो आयोनिक कंपाउंड का फॉर्मेशन बहुत इजी होता है, अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखो तो आयोनिक कंपाउंड का फॉर्मेशन इजी है नहीं है। बस क्या करना है, यहाँ पे एक लूज कर रहा है, एक गेन कर रहा है। जैसे आपको उनका आउटर मोस्ट इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखना है और देखना है कौन लूज कर सकता है कौन गेन कर सकता है। मैंने आपको पहले बता दिया Metals नॉर्मली लूज करेंगे और Non-Metals आपके गेन करेंगे, बिकॉज Metals इलेक्ट्रो पॉजिटिव होते हैं और नॉन मेटल इलेक्ट्रो नेगेटिव होते हैं। ये हमने पहले ही बात कर रही है। तो बहुत सिंपल सा यहाँ पे आपका टारगेट है, आपको जस्ट कुछ नहीं करना है, आपको जस्ट लॉस ऑफ इलेक्ट्रॉन कराना है और गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन कराना है। इसको आपको लुईस स्ट्रक्चर की हेल्प से भी दिखा सकते हैं। जैसे एमजीओ के आउटर मोस्ट में दो इलेक्ट्रॉन है तो आप दो इलेक्ट्रॉन को ऐसे दिखा सकते हैं, ठीक है। प्लस अगर यहाँ पे ऑक्सीजन की बात करी जाए तो ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट में कितने इलेक्ट्रॉन है, ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट में आपके हैं सिक्स इलेक्ट्रॉन, तो सिक्स इलेक्ट्रॉन आप ऐसे दिखा सकते हो, ठीक है। This is just the way of representation. I am representing oxygen के इलेक्ट्रॉन को क्रॉस से और मैग्नीशियम के डॉट से। तो क्या होगा, ये अपने दो डॉट को एक को यहाँ गेन, ये एक को यहाँ दे देगा अपना और एक को यहाँ दे देगा, ठीक है। यानी कि बेसिकली उसने क्या करा, एक इलेक्ट्रॉन को अपना यहाँ दे दिया और दूसरे इलेक्ट्रॉन को अपने कहाँ दे दिया, इस वाले को दे दिया। तो हो गया नहीं हो गया आठ। तो यहाँ पे क्या हो गया, यहाँ पे आपका बन जाएगा एक compound that is M G two plus and O two minus, ठीक है। तो this is basically the formation of magnesium oxide, ठीक है। तो ये काफी इंपॉर्टेंट है। देखो आपको ionic bond का फॉर्मेशन आना चाहिए, क्योंकि एग्जाम में काफी बार पूछा जाता है कि आप इसका बॉन्ड फॉर्मेशन दिखाइए। दिस इज द, uh, डायग्राम, ठीक है। तो डायग्रामेटिकली हो गया कि आपका ये तो एटॉमिक डायग्राम की हेल्प से हो गया, और ये जो हो गया आपका, ये हो गया आपका, uh, स्ट्रक्चर वाइज, यानी कि लुईस स्ट्रक्चर जो आपका होता है, जिसको हम डॉट स्ट्रक्चर भी कहते हैं, ठीक है, इसको मैं डॉट स्ट्रक्चर भी कहता हूँ। तो आप किसी के भी डायग्राम को डॉट स्ट्रक्चर से भी दिखा सकते हैं। आप आयोनिक फॉर्म, जो आयोनिक, अ, बॉन्ड बनता है, आप उसको इस डॉट स्ट्रक्चर की फॉर्म से भी दिखा सकते हैं और डायग्राम की हेल्प से भी दिखा सकते हैं। इट्स योर चॉइस, आप किसकी हेल्प से दिखाना चाहते हैं, ठीक है। सो, अब हम अपनी नेक्स्ट क्लास में कुछ और भी चेक करेंगे ionic bond, कुछ हम और कंपाउंड्स के ionic bond बनाएंगे और देखेंगे कि कैसे बनते हैं उनके ionic bond. काफी सिंपल है, आपने सभी ने देख लिया कितना सिंपल है कि जस्ट एक से लॉस कराना, एक से गेन कराना और जस्ट उनको आपस में कंबाइन करा देंगे because of electrostatic force of attraction. So this is how the ionic bonds are form, ठीक है। सो आई होप आपको आज सभी को आज का सेशन समझ में आया होगा और काफी अच्छा लगा होगा। If you have like the session so please, uh, like the session, share the session, ठीक है। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज लाइक करो, शेयर करो और इसको ज्यादा से ज्यादा शेयर करो, ठीक है, क्योंकि अगर आप शेयर करेंगे देन ओनली, uh, ज्यादा से ज्यादा बच्चे हमें ज्वाइन करेंगे and they can also take the benefit of these classes. अब हम अपनी नेक्स्ट, uh, नेक्स्ट क्लास में जो हम डिस्कस करेंगे, क्या डिस्कस करेंगे, वो हम डिस्कस करेंगे, we will discuss about the, uh, formation of some more, uh, compound, यानी कि अभी हम कुछ और कंपाउंड देखेंगे और हम देखेंगे आयोनिक उनका कैसा फॉर्मेशन होता है, उनका कैसा ionic bond हम बनाएंगे, ठीक है। So we will meet again, uh, in our next class daily 5 PM live sessions, ठीक है। तो 5 बजे डेली हम मिलेंगे शाम को। तब तक के लिए again good bye, tata, thank you guys.